तो आज के वीडियो के टाइटल से आप ये जान चुके होंगे कि आज की वीडियो में हम क्या करने वाले हैं। तो फ्रेंड्स, अगर आपको भी अपनी स्किन पे ग्लोइंग के साथ साथ ब्राइटनिंग, लाइटनिंग और टाइटनिंग इफ़ेक्ट लेना है तो आपको लेना चाहिए ये Tomato facial जो कि हम घर पे बनाएंगे और बहुत ही सिंपल से तीन स्टेप को फॉलो करते हुए हम ये फेशियल करेंगे। अस्सलामुअलैकुम, welcome to my YouTube channel. तो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? उम्मीद है सब ठीक ठाक और खैरियत से होंगे। तो फ्रेंड्स, बगैर टाइम वेस्ट किए चलते हैं रेमेडी की तरफ। आज की रेमेडी में जो इंग्रेडिएंट मैं यूज़ कर रही हूँ वो आपको अपने घर पे इजीली मिल जाएंगे, कोई ऐसी चीज़ नहीं जो ना हो। स्टेप वन है हमारा क्लेंजिंग। क्लेंजिंग के लिए मैंने रॉ मिल्क लिया है और टोमेटो पेस्ट ली है यहाँ पे, या टोमेटो प्यूरी बोल दें। एक टमाटर लेकर उसको आप ग्राइंड कर देंगे तो आपका पेस्ट बन जाए बन जाएगा। हम यहाँ पर वो पेस्ट यूज़ करेंगे क्लिनजिंग में। मैं यहाँ पर लूँगी एक प्याली में टोमेटो पेस्ट। टोमेटो पेस्ट यहाँ पर तकरीबन एक से एक से डेढ़ टेबल स्पून मैंने यहाँ पर टोमेटो पेस्ट लेना है। इसे हमें क्लिनजिंग करनी है। टोमेटो में बहुत ही ज़्यादा विटामिन्स और मिनरल्स पाए जाते हैं जो हमारी स्किन से सन टैन को रिमूव कर देंगे और हमारी स्किन को ब्राइट कर देंगे। रॉ मिल्क ऐड करूँगी मैं इसमें तकरीबन दो टेबल स्पून। दो टेबल स्पून यहाँ पर मैंने रॉ मिल्क यानी कच्चा दूध लिया है। इन दोनों चीज़ों को आपस में हम अच्छे से मिक्स करके और यूज़ करेंगे। ये एक क्लींजर बन गया है हमारा। मेक श्योर कि आपकी स्किन पहले से ही साफ़ हो, मतलब कि आप किसी अच्छे फेस वॉश से स्किन को वॉश कर दें पहले। फिर थोड़ा सा ये जो हमने मिक्सचर तैयार किया है उसको लेकर हम अपनी स्किन पर अप्लाई करेंगे। नेक पे भी अप्लाई कर दें और अच्छे से अच्छे से इसको क्लेंजिंग कर दें नॉर्मल हैंड के साथ। ज़्यादा प्रेशर नहीं देना है क्लिनजिंग में। फ्रेंड्स, मिल्क जो होता है रॉ मिल्क, उसमें लैक्टिक एसिड पाया जाता है। ये हमारी स्किन से डर्ट को साफ़ कर देगा और हमारी स्किन को कम्प्लीटली क्लीन कर देगा। तीन से चार मिनट तक आप क्लिनजिंग कर, करें सॉफ्टली, फिर आप नॉर्मल पानी के साथ इसको वॉश कर दें और ड्राई कर दें टिश्यू के साथ। आप देख सकते हैं स्किन कितनी शाइन कर रही है और क्लीन हो गई है। फ्रेंड्स, अब सेकंड स्टेप की तरफ चलते हैं। सेकंड स्टेप है हमारा स्क्रबिंग। स्क्रबिंग स्क्रबिंग के लिए मैंने यहाँ पर चीनी ली है, शुगर, और एक टोमेटो लिया है मैंने। टोमेटो के को अच्छी तरह से साफ़ कर लें। अब मैं इसको बीच से कट कर लूँगी, इसको हाफ़ कर लूँगी। हाफ़ करके टोमेटो को मैं चीनी में डिप करूँगी और अपने फेस की स्क्रबिंग करूँगी इस तरह से। अच्छे से आप अपने फेस की, नेक की स्क्रबिंग करें।
चीनी में ग्लाइकोलिक एसिड होता है, ये हमारी स्किन को केमिकली एक्सफोलिएट करेगा। चार से पाँच मिनट हमें स्क्रबिंग करनी है। अपने फेस पे, नेक पे अच्छी तरह से आप स्क्रबिंग करें। इसके बाद हम इसको पाँच मिनट तक ऐसे ही छोड़ देंगे, वॉश नहीं करेंगे, ताकि चीनी जो है वो अपना काम करे। डेड स्किन से हमारी स्किन अनइवन और रफ़ लगने लगती है, जिसकी वजह से हमारा कॉम्प्लेक्शन भी डल होने लगता है। पाँच मिनट गुजर जाने के बाद आप इसको नॉर्मल पानी से, सादे पानी से वॉश कर दें और ड्राई करें स्किन को। आप देख सकते हैं स्किन कितनी क्लीन अप हो गई है। अब चलते हैं थर्ड स्टेप की तरफ। थर्ड स्टेप जो है वो है हमारा मास्क। और मास्क बनाने के लिए जो इंग्रेडिएंट यहाँ पर मैंने लिए हैं, सबसे पहले मैंने यहाँ पर लिया है राइस फ्लावर, चावल का आटा। चावल के आटे में ब्राइटनिंग और एंटी एजिंग प्रॉपर्टीज़ पाई जाती हैं। राइस फ्लावर मैंने लिया है तकरीबन एक से डेढ़ टेबल स्पून। मैं यहाँ पर लूँगी चावल का आटा। पेस्ट बनाने के लिए यहाँ पर मैं यूज़ कर रही हूँ टोमेटो का जूस। यहाँ पर मैं टोमेटो का पेस्ट यूज़ नहीं करूँगी, हम इसमें डालेंगे टोमेटो का जूस। टोमेटो में विटामिन ए, बी और सी पाया जाता है, जो हमारी स्किन के लिए बहुत बेनिफिशियल है। अब इसमें डालूँगी मैं योगर्ट। योगर्ट मैंने लिया है एक टीस्पून। योगर्ट में लैक्टिक एसिड और जिंक पाया जाता है। ये हमारी स्किन के डार्क स्पॉट को, पिगमेंटेशन को, पैचेस को लाइट कर देगा। मेरी स्किन थोड़ी ड्राई है तो मैं यहाँ पर ले रही हूँ विटामिन ई ऑयल। अगर आपको ड्राई स्किन का इशू नहीं है तो भले आप इसको स्किप कर दें। सारी चीज़ों को आपस में मिक्स करेंगे और पेस्ट बना लेंगे। अच्छे से इसकी मिक्सिंग करके सॉफ्ट सा एक आप पेस्ट बना दें। अब यहाँ पर अगर आपको लगे कि आपका जो है पैक वो थिक हो गया है, जैसे मेरा हो गया है, थोड़ा थिक लग रहा है मुझे, तो अब मैं इसमें ऐड कर लूँगी थोड़ा सा टोमेटो का जूस। अब इसको अच्छे से मिक्स करेंगे और स्मूथ सा एक पेस्ट बना लेंगे। अच्छे से मिक्सिंग करके हमने पेस्ट बना दिया है। अब इसको हम करेंगे अपनी स्किन पे अप्लाई। हम जेंटली से स्क्रब मतलब हल्का सा रब करते हुए पूरी स्किन पे हम अपने ये मास्क को अप्लाई कर देंगे और इसको हम ट्वेंटी मिनट के लिए लगा रहने देंगे।
अच्छे से अप्लाई करके आप इसको ट्वेंटी मिनट के लिए छोड़ दें। जब आपको लगे कि ये हल्का सा सूख गया है, पंद्रह मिनट बाद अगर आपको लगे कि ये हल्का सा थोड़ा सा सूख गया है तो अब हम इसको हल्के से स्क्रबिंग करेंगे। अब हल्के से स्क्रबिंग करने के बाद आपको फ़ील होगा कि बहुत ही आपकी स्किन बहुत ही एक क्लीन सा लुक देगी आपको। और स्क्रबिंग करने के बाद थोड़ा सा हम स्क्रबिंग दो से तीन मिनट तक स्क्रबिंग करके पूरा मास्क हम उतार देंगे और उसके बाद हम नॉर्मल पानी से इसको वॉश कर देंगे। अगर मैं इंस्टेंट रिज़ल्ट की बात करूँ तो ये आपकी स्किन को लाइट कर देगा, ब्राइट कर देगा, आपकी स्किन में ग्लो आ जाएगी और आपको इसके बहुत अच्छे रिज़ल्ट नज़र आएंगे। लेकिन अगर मैं लॉन्ग टर्म की बात करूं तो इसके लॉन्ग रिज़ल्ट के लिए आपको जो है इसको ट्वाइस अ वीक लगाना पड़ेगा, बहुत अच्छे रिज़ल्ट मिलेंगे और आपकी स्किन अनइवन टोन में से इवन टोन पे आ जाएगी। आप देख सकते हैं रिज़ल्ट आपके सामने है, किस तरह ग्लोइंग और क्लीन हो गई है हमारी स्किन। वीडियो पसंद आई हो तो आप उसको लाइक कर लीजिएगा। मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब भी कर दें और बेल आइकन को भी प्रेस कर दें। Thank you so much for watching.